यामाहा ने इंडोनेशियाई बाजार में 2025 YZF R15 को पेश किया है, जो नए मॉडल वर्ष के लिए मोटरसाइकिल में अपडेट लेकर आया है। इंडोनेशिया के लिए 2025 यामाहा R15 में नए रंग विकल्पों के साथ साथ फीचर अपडेट भी दिए गए हैं। फुल फेयर्ड मोटरसाइकिल में मैकेनिकल में कोई बदलाव नहीं किया गया है। यह उल्लेखनीय है कि इंडोनेशियाई स्पेक R15 में अब पेश किए गए फीचर भारतीय मॉडल में पहले से ही उपलब्ध हैं। 2025 यामाहा R15 में क्या खास? इंडोनेशियाई स्पेक 2025 यामाहा R15 में ब्लूटूथ के माध्यम से स्मार्टफोन कनेक्टिविटी मिलती है, जो इंडिया स्पेक वर्जन में पहले से ही उपलब्ध है। यह फीचर डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल के साथ आता है, साथ ही वाईकनेक्ट मोबाइल ऐप के माध्यम से ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक्स, राइड ट्रैकिंग, आवधिक रखरखाव अवशेष और बहुत कुछ सहित कनेक्टेड तकनीक भी मिलती है। डॉट रंग विकल्पों के संबंध में नई आ पंद्रह एक ऑल ब्लैक कलर स्कीम के साथ आती है, जो मौजूदा रेसिंग ब्लू, ग्रे व ब्लैक और ग्रे व सिल्वर रंग विकल्पों के साथ उपलब्ध होगी। डॉट 2025 Yamaha R पंद्रह स्पेसिफिकेशन YZF R पंद्रह पर अन्य विवरण अपरिवर्तित रहते हैं। बाइक 155 CC single cylinder liquid cooled engine से पावर लेती है, जिसमें variable valve actuation technology VVT है। इंजन 10000 आरपीएम पर 19 बीएचपी और 8500 आरपीएम पर 14.2 एनएम का उत्पादन करता है, जिसे छह स्पीड गियरबॉक्स के साथ जोड़ा गया है। बाइक में आगे की तरफ इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक फोर्क्स और पीछे की तरफ मोनोशॉक है। बाइक में दोनों तरफ डिस्क ब्रेक का इस्तेमाल किया गया है और ये डुअल चैनल एब्स से लैस है। इंडिया स्पेक वर्जन में ट्रैक्शन कंट्रोल भी है, जो इंडोनेशियाई मोटरसाइकिल में नहीं है। यामाहा आर पंद्रह के फीचर्स, इसमें यामाहा आर तीन से भी ज्यादा फीचर्स हैं। मॉडल में असिस्ट और स्लिपर क्लच और क्विक शिफ्टर है। बाइक में 17 इंच के अलॉय व्हील लगे हैं और इसमें 11 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। आर पंद्रह की कीमत भारत में एक दशमलव आठ तीन लाख रुपए से शुरू होकर एक अट्ठानवे लाख रुपए एक्स शोरूम दिल्ली तक जाती है। यह मोटरसाइकिल कई राइडर्स के लिए एक पॉपुलर विकल्प बनी हुई है और यह ब्रांड की तीसरी सबसे ज्यादा बिकने वाली मोटरसाइकिल है।